चपाक ये सुनते ही पानी के बारे में सोचने लगते हैं लेकिन अब चपाक के माइने बदल गए अब चपाक का मतलब है तिजाब सरीर जला देने वाला तिजाब तस जनवरी को मेगना गुलजार के फिल्म चपाक रिलीज होई ये फिल्म लक्षमी अगरवाल की जिन्दगी की कहाने दिखाती है वो लक्षमी जिन पर 2005 में उनसे दो गुने उम्र के सक्स ने तिजाब फेक दिया था लक्षमी तब 15 साल की थी और वो आदमी उनसे शाधी कर चाहता था छपाक ने तिजाब के बिक्री और तिजाब हमलों को लेकर पहस छेल दी लक्षमी ने 2006 में तिजाब की खुली बिक्री पर रोग लगाने के लिए एक जनित याचिक का PIL ताखिल की थी 2013 में सुप्रीम कोट PIL के पक्ष में अपना फैसला सुनाया एसिड अटेक के लिए मार्च 2013 में अलग-अलग धराई 326A और 326B बनाई गए मैन युगों के तहट 18 साल से कम उमर के किसी भी व्यक्ति को एसिड नहीं बेचा जा सकता है ऐसे खरीदने के लिए एक पहचान पत्र दिखाना होगा पहचान पत्र के साथ तेजाब खरीदार को भी एड्रेस साबित करने वाला प्रमार पत्र भी दिखाना होगा तेजाब विकृता के पास तेजाब बेचने का लाइसेंस होना चाहिए तेजाब के हर एक बिक्री की जानकारी दुकानदार को पुलिस के पास जमा करानी होगी हाला कि ये नियम किसी हद तक फॉलो किये जा रही है इसका हालिया उधारन छपाप के टीम का ही एक वीडियो है जो सोशल मेडिया पर वैरल हो रहा है तीपी का पादू कोर और छपाप के टीम ने ये जानने के लिए कि फुटकर तेजाब की बिक्री दुकी है या नहीं एक इस्टिंग ओपरशन किया इसके लिए उन्होंने कुछ आर्टिस को चुना इन में से एक ग्रस्ती वाला सक्स, एक हाउस वाइफ और एक कॉलेज स्टोडेंट, एक सड़क छाप गुंडा, एक प्लंबर, एक बिजनसमेन, एक को नसीरी की किरदार में अलग-अलग दुकानों पर तेजाब खरीदने को भेजा वीडियो में देखा जा सकता है कि सिर्फ कुछ एक दुकानदारों ने तेजाब बेशने से पहले ग्रहाक से आईडी कार्ट मांगा वहीं जादा तर दुकानदारों ने बिना उम्र जानने और भचान पत्र के बिना तेजाब बेच दिया वीडियो में दिपीका बता रही है कि स्टिंग कर रही टीम ने एक दिन में 24 तेजाब की बोतले असानी से खरीद थी फरवरी 2018 में सुप्रीम कोट ने सभी 29 राज्यों और साथ केंदर सासित प्रदेशों को नोटिस जारी करके एसिट अटैक विक्टिम को लेकर उनके राज्य की हलात की जानकारी मांगी थी अगस्त 2019 में सुप्रीम कोट ने बताया था कि अग तक सिर्फ 13 राज्यों ने ही अपने जवाब दिये हैं कोट ने नोटिस में एसिट की पिक्री और पिडितों की मुआवजे को लेकर जानकारी मांगी थी जवाब का इंतजार है कोट को और तिजाब हमले को छेल चुकी कई जिन्दगियों को भी इस वीडियो को देखकर लग रहा है कि P.I.L. गाने के बाद भी कुछ जादा बदला नहीं है तिजाब बिक रहा है खुले आम बेखाफ और नर्क बन रही है कई जिन्दगिया